Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Toronto में इस वीकेंड पर मौसम गर्म रहेगा। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक वीकेंड पर शहर में हल्की बारिश भी हो सकती है। वीकेंड पर टोरंटो का दर्जा हरारत 22 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी हैं। मरीजों की मजमूई तादाद दस लाख छत्तीस हज़ार तेईस तक जा पहुंची। ऑन्टेरियो में सूरत हाल मजीद गंभीर हो गई। ऑन्टेरियो में स्टे एट होम ऑर्डर पर अमल दरामद जारी, शहर की सड़कें वीरान हो गईं। सूबे में आईसीयू में गुंजाइश से ज़्यादा मरीज आने लगे। ऑन्टेरियो हुकूमत सूबे के स्कूलों को मजीद महफूज बनाने के लिए पुरअज़्म, तालीमी अमले को तरजीही बुनियादों पर वैक्सीन लगाने का फैसला, हॉट स्पॉट इलाकों को तरजीह दी जाएगी। जी जी हदीद, बेला हदीद को न्यूयॉर्क में देखकर मद्दा हैरान, दोनों मॉडल बहनों ने फेस मास्क पहन रखा था। मास्क पहनने के बावजूद मद्दाहों ने जी जी हदीद और बेला हदीद को पहचान लिया। फवाद आलम और फारिया हसन की खुदकुश मोहब्बत। फवाद आलम की पहली वेब सीरीज़ खुदकुश मोहब्बत का ट्रेलर जारी कर दिया गया। वेब सीरीज़ की कहानी सिर्फ रोमांस तक महदूद नहीं। दुनिया भर में कोरोना वायरस केसेस तेरह करोड़ पैंतालीस लाख से तजावुज़ कर गए। मुतासरा अफराद की तादाद तेरह करोड़ पैंतालीस लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ इकतालीस तक जा पहुंची। न्यूजीलैंड ने भारतीय मुसाफिरों पर दो हफ्तों के लिए पाबंदी लगा दी। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
टोरंटो के शहरी आने वाले सात दिनों में अच्छे मौसम का सामना करेंगे। हफ्ते और इतवार के रोज़ शहर का मौसम गर्म रहेगा, जबकि हल्की बारिश का भी इम्कान है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
टोरंटो के शहरी इस वीकेंड पर गर्म मौसम के लिए हो जाएं तैयार। माहिरीन मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि इस वीकेंड पर टोरंटो में कैलिफोर्निया के कुछ इलाकों से ज़्यादा गर्मी पड़ सकती है। माहिरीन मौसमियात की जानिब से कहा गया है कि टोरंटो के शहरी आने वाले सात दिनों में अच्छे मौसम का सामना करेंगे। हफ्ते और इतवार के रोज़ शहर का मौसम गर्म रहेगा, जबकि हल्की बारिश का भी इम्कान है। माहिरीन मौसमियात का कहना है कि इस वीकेंड पर टोरंटो का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत बाईस डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है, जबकि अमरीका में कैलिफोर्निया और सैन फ्रांसिस्को में दर्जा हरारत चौदह डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। आमतौर पर टोरंटो का दर्जा हरारत इन इलाकों से कम ही होता है। आइंदा हफ्ते शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत पीर के रोज़ पंद्रह और कम से कम दर्जा हरारत जुमेरात के रोज़ दस डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में जुमरात को कोविड नाइन्टीन के तीन हज़ार दो सौ पचानवे नए केसेस रिपोर्ट हुए। इसके साथ ही उन्नीस मजीद अमवात भी हुई। अस्पताल के आईसीयू में मरीजों के दाखिले का एक नया रिकॉर्ड कायम हुआ है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद दस लाख छत्तीस हज़ार तेईस तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें तेईस हज़ार दो सौ ग्यारह हो गईं, जबकि नौ लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो में जुमेरात को कोविड नाइन्टीन के तीन हज़ार दो सौ पचानवे नए केसेस रिपोर्ट हुए। इसके साथ ही उन्नीस मजीद अमवात भी हुई। अस्पताल के आईसीयू में मरीजों के दाखिले का एक नया रिकॉर्ड कायम हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद तीन लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ बारह तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद सात हज़ार चार सौ चौरानवे है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख इक्कीस हज़ार चार सौ ग्यारह है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद दस हज़ार सात सौ अट्ठारह तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में एक लाख छप्पन हज़ार नौ सौ पाँच अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार पाँच अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख से तजावुज़ कर गई, जहां एक लाख आठ हज़ार दो सौ अठहत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार चार सौ तिरानवे है।
कोविड की बढ़ती हुई सूरत हाल के बायस फोर्ड हुकूमत ने एक और स्टे एट होम ऑर्डर जारी किया है और ज़ाती ख़रीदारी के लिए तमाम गैर ज़रूरी दुकानों को बंद करने का भी हुक्म दिया है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
प्रीमियर डग फोर्ड की जानिब से दिए जाने वाले एक हुक्म के मुताबिक ऑन्टेरियो भर में कोरोना के खिलाफ हिफाजती इकदाम के तौर पर घरों तक महदूद रहने के कानून पर अमल दरामद शुरू हो गया है और लोग अपने तमाम काम काज छोड़कर घरों तक महदूद हो गए हैं, जिसकी वजह से शाहराहें वीरान और सड़कें सुनसान हो गई हैं। यह हुक्म उस वक्त जारी किया गया जब तिबी हलकों में और दीगर सेहत से मुतालिक एजेंसियों और अफराद ने हुकूमत पर पाबंदियाँ नरम करने पर शदीद तनकीद की थी और इसे ऑन्टेरियो इंतज़ामिया की गफलत करार दिया था। वाज़ेह रहे कि कोविड की बढ़ती हुई सूरत हाल के बायस डग फोर्ड हुकूमत ने एक और स्टे एट होम ऑर्डर जारी किया है और ज़ाती ख़रीदारी के लिए तमाम गैर ज़रूरी दुकानों को बंद करने का भी हुक्म दिया है। डग फोर्ड हुकूमत की जानिब से ऐलान करदा नई पाबंदियों के तहत ग्रोसरी स्टोर्स और फार्मेसीज को गुंजाइश की हदूद के साथ खुले रहने की इजाज़त दी गई है। दूसरी जानिब ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस की सूरत हाल मज़ीद गंभीर होती जा रही है। सूबे के वज़ीर सेहत क्रिस्टियन एलिट का कहना है कि डॉक्टरों को जल्द ही फैसला करने की पोजीशन में डाला जा सकता है कि किसकी सख्त निगहदाश्त की जाए। मंगल तक सूबे भर के आईसीयू में पाँच सौ एक मरीज थे, जो अब तक के मरीजों की सबसे ज़्यादा तादाद है।
जनवरी में अस्पतालों को एक दस्तावेज़ मौसूल हुई, जिसमें बताया गया था कि बेड की कमी के मसले से किस तरह निमटना है। इंसानी हुकूक के हामियों ने इस अमल को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि ये फितरी तौर पर माजूर अफराद और बुज़ुर्ग अफराद के साथ इम्तियाजी सलूक है। ऑन्टेरियो हॉस्पिटल एसोसिएशन ने कहा कि इस हफ्ते के लिए अट्ठासी आईसीयू मरीजों की मुंतकली का मंसूबा बनाया गया था ताकि उन मरीजों को अहम निगहदाश्त फराहम की जा सके जिन्हें ज़्यादा ज़रूरत है।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो की सूबाई हुकूमत की जानिब से स्कूलों को मज़ीद महफूज बनाने के लिए अहम इकदाम किए जा रहे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो की सूबाई हुकूमत की जानिब से स्कूलों को मज़ीद महफूज बनाने के लिए अहम इकदाम किए जा रहे हैं। प्रीमियर डग फोर्ड ने ऐलान किया है कि कोरोना से मुतासरा इलाकों के स्कूलों और कॉलेजेस के मुलाजमीन को तरजीही बुनियादों पर वैक्सीन लगाई जाएगी। उन्होंने कहा कि जहाँ जहाँ भी स्कूल खुले हुए हैं, ख़ास तौर पर पील और टोरंटो के उन इलाकों में जहाँ कोरोना का जोर है, स्कूल मुलाजमीन को सबसे पहले वैक्सीन दी जाएगी ताकि वो अपने फ़राइज़ मामूल के मुताबिक अंजाम दे सकें। इसके अलावा मुतासरा इलाकों में अहम और पुरहजूम मुकामात पर मोबाइल वैक्सीनेशन का इंतज़ाम भी किया गया है। डग फोर्ड हुकूमत ने ऐलान किया है कि तमाम तलबा और स्कूल का अमला ऑन्टेरियो के एक सौ अस्सी तशख़ीसी मराकज़ में बारह ता अठारह अप्रैल के इख्तिताम हफ्ते तक असिम्टोमेटिक टेस्ट करवा सकेंगे। उनका कहना है कि तलबा और अलामात के बगैर अमला फार्मेसीज में कोविड नाइन्टीन के टेस्ट करवा सकता है। असिम्टोमेटिक जाँच की उन वसी कोशिशों का एक हिस्सा है ताकि यकीनी बनाया जा सके कि ब्रेक के बाद स्कूलों को कोरोना में फैलाव का सामना न करना पड़े। डग फोर्ड हुकूमत ने जोर देकर कहा है कि स्कूल महफूज हैं और उनकी बंदिश का हुक्म नहीं देंगे, जैसा कि जनवरी में घर के आखिरी क़याम के दौरान हुआ था। लेकिन सेहत के कुछ तिबी अफसरान ने मामलात को अपने हाथ में लिया है और टोरंटो, पील रीजन और वेलिंगटन डिफरन गैल्फ समेत कई इलाकों में स्कूल बंद रखने का हुक्म दिया है। वबाई मर्ज के आगाज़ से ही स्कूल में कोरोना के चौदह हज़ार चार सौ अठहत्तर वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। इस वक्त तकरीबन छब्बीस फीसद स्कूलों में कम से कम एक कोरोना का मरीज है।
न्यूजीलैंड ने कोरोना वायरस के केसेस की तादाद तेज़ी से बढ़ने के बाद भारत से आने वाले मुसाफिरों के मुल्क में दाखिले पर दो हफ्तों के लिए पाबंदी लगा दी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा से महफूज नहीं, इसके मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान आठ लाख से ज़ायद कोरोना वायरस के नए केसेस सामने आए हैं, जबकि तेरह हज़ार से ज़ायद अफराद मौत के मुंह में पहुंच गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद तेरह करोड़ पैंतालीस लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ इकतालीस तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात उनतीस लाख पंद्रह हज़ार तेरह हो गई, जबकि दस करोड़ तिरासी लाख तीस हज़ार चार सौ बासठ कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक पाँच लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ छप्पन अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तीन करोड़ सत्रह लाख सत्रह हज़ार चार सौ चार हो चुकी है।
कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर आ गया है, जहां इस जानलेवा वायरस से तीन लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तासी हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीजों की तादाद एक करोड़ बत्तीस लाख छियासी हज़ार तीन सौ चौबीस हो गई। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से तीसरे नंबर पर आ गया है, जहां इस वायरस से एक लाख सड़सठ हज़ार छः सौ चौरानवे हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा एक करोड़ तीस लाख साठ हज़ार पाँच सौ बयालीस मरीज सामने आ चुके हैं। न्यूजीलैंड में कोरोना वायरस के केसेस की तादाद तेज़ी से बढ़ने के बाद भारत से आने वाले मुसाफिरों के मुल्क में दाखिले पर दो हफ्तों के लिए पाबंदी लगा दी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये इकदाम ऐसे वक्त में सामने आया है जब न्यूजीलैंड की सरहद पर आज कोरोना वायरस के तेईस केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें से सत्रह का ताल्लुक भारत से था। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात एक लाख एक हज़ार आठ सौ पैंतालीस हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद छियालीस लाख चौदह हज़ार आठ सौ चौंतीस हो चुकी है। बरतानिया में कोरोना वायरस के बाईस अमवात की तादाद एक लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ अस्सी हो गई, जबकि केसेस की तादाद तैंतालीस लाख सत्तर हज़ार तीन सौ इक्कीस हो चुकी है। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात तैंतीस हज़ार दो सौ एक तक जा पहुंची हैं, जबकि कोरोना वायरस के केसेस छत्तीस लाख नवासी हज़ार आठ सौ छियासठ हो चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में बयालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात छः हज़ार सात सौ अट्ठाईस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में इसके मरीजों की तादाद तीन लाख पचानवे हज़ार आठ सौ चौवन तक जा पहुंची है।
फ़लस्तीनी निजात अमरीकी सुपर मॉडल जी जी हदीद और उनकी बहन बेला हदीद को न्यूयॉर्क में साथ देखकर मद्दा हैरान हो गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
फ़लस्तीनी नजाद अमरीकी सुपर मॉडल जी जी हदीद और उनकी बहन बेला हदीद को न्यूयॉर्क में साथ देखकर मद्दा हैरान हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जी जी हदीद की बेटी खाई भी उनके साथ थी। इस दौरान दोनों मॉडल बहनों ने फेस मास्क पहन रखा था। फेस मास्क पहनने के बावजूद मद्दाहों ने जीजी हदीद और बेला हदीद को पहचान लिया। दोनों खूबसूरत बहनों को एक साथ अपने दरमियान देखकर मद्दाहों ने खुशी का इजहार किया।
क्रिकेट के मैदान में झंडे गाड़ने और रिकॉर्ड बनाने वाले पाकिस्तानी क्रिकेटर फवाद आलम की पहली वेब सीरीज़ खुदकुश मोहब्बत का ट्रेलर जारी कर दिया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
क्रिकेट के मैदान में झंडे गाड़ने और रिकॉर्ड बनाने वाले पाकिस्तानी क्रिकेटर फवाद आलम की पहली वेब सीरीज खुदकुश मोहब्बत का ट्रेलर जारी कर दिया गया। खुदकुश मोहब्बत अगरचा फवाद आलम का पहला बड़ा शोबिस मंसूबा है, ताहम इससे कबल वो कुछ मिज़ाहिया ड्रामों में मेहमान अदाकार के तौर पर अदाकारी कर चुके हैं, जबकि वो मुख्तलिफ इश्तिहारात में मॉडलिंग भी करते दिखाई देते हैं और जल्द ही वो उर्दू फ्लिक्स की रोमानवी सीरीज़ खुदकुश मोहब्बत में एक्शन में दिखाई देंगे। खुदकुश मोहब्बत के डेढ़ मिनट दौरानिए के ट्रेलर को देखकर कहानी का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, ताहम अंदिया मिलता है कि वेब सीरीज़ की कहानी सिर्फ रोमांस तक महदूद नहीं। मुख्तसर ट्रेलर में फवाद आलम को मोहब्बत में गिरफ्तार होते हुए और फिर मोहब्बत की खातिर जबर तशद्दुद बर्दाश्त करते हुए भी दिखाया गया है। ट्रेलर से अंदिया मिलता है कि फवाद आलम का ताल्लुक कदर मजहबी घराने से है और हैरान तौर पर उनकी मोहब्बत भी बड़े मजहबी घराने की खूबसूरत लड़की से हो जाती है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.